नमस्कार, आप देख रहे हैं TARGET with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। शाम को आठ बज चुके हैं और वक्त हो चला है एट पीएम न्यूज बुलेटिन के साप्ताहिक करंट अफेयर्स का। अपने इस खास सेशन में हम बीते सप्ताह की उन सभी जरूरी खबरों पर नजर डालते हैं जो आपकी परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो चलिए आज की बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। रूस ने दावा किया है कि कोविड 19 का पहला वैक्सीन वह 12 अगस्त 2020 तक तैयार कर लेगा। इस वैक्सीन को मॉस्को के गैमलेया संस्थान और रूसी प्रत्यक्ष निवेश कोष द्वारा विकसित किया जा रहा है। हालांकि कुछ वैज्ञानिकों को इस बात की चिंता है कि इस टीके के परीक्षण से संबंधित आंकड़े रूस द्वारा अभी तक सार्वजनिक नहीं किया गया। यह वैक्सीन की सुरक्षा और प्रभावशीलता पर संदेह पैदा करता है। इस टीके के अलावा रूस द्वारा कुछ अन्य टीके का परीक्षण किया जा रहा है, जिसमें एक टीका रूसी विषाणु विज्ञान संस्थान में मानव परीक्षण के दौर से गुजर रहा है, जिसका डाटा रूस ने समय-समय पर सार्वजनिक किया है। इस टीके का अभी तक का नतीजा काफी उत्साहवर्धक रहा है। कोरोना महामारी की स्थिति को देखते हुए इस वर्ष बहत्तरवें प्राइम टाइम एमी अवार्ड का आयोजन वर्चुअल होगा। यह पुरस्कार पहले लॉस एंजल्स में माइक्रोसॉफ्ट थिएटर में आयोजित होना था, लेकिन अब इसकी शूटिंग अभिनेताओं के घरों से किया जाएगा। इस समारोह का आयोजन 20 सितंबर को किया जाएगा। Emmy prime time award US prime time television programming में उत्कृष्ट प्रदर्शन को सम्मानित करने के लिए Academy of Television Arts and Sciences यानी ए टी ए एस द्वारा दिया जाने वाला अमेरिकी पुरस्कार है। इसकी शुरुआत साल उन्नीस सौ उनचास में किया गया। देश में आर्थिक अपराधों को रोकने के लिए मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकी फंडिंग को लेकर बहुप्रतीक्षित वित्तीय कार्रवाई कार्य बल यानी एफ ए टी एफ की समीक्षा योजना को आगामी साल तक के लिए टाल दिया गया। अधिकारियों ने जानकारी दिया कि यह अहम फैसला कोरोना महामारी के मद्देनजर लिया गया। एफ ए टी एफ के विशेषज्ञ सितंबर अक्टूबर तक भारत में आकर इन कदमों की समीक्षा करने वाले थे। वित्त मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि एफ ए टी एफ समीक्षा को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई थी। आगे उन्होंने उम्मीद लगाई है कि नई तारीखें अगले साल की शुरुआत में तय की जाएंगी। एफ ए टी एफ ने भी इस संबंध में सार्वजनिक घोषणा कर दी है। भारत ने इस बार एफ ए टी एफ विशेषज्ञों के समक्ष पक्ष रखने के लिए 22 केंद्रीय जांच, खुफिया और नियामकीय एजेंसियों का ज्वाइंट ग्रुप बनाया है।
हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया कि सरकार विनिवेश की योजना के तहत उन तेईस कंपनियों में हिस्सेदारी की प्रक्रिया पूरी करने का काम कर रही है, जिसके विनिवेश को लेकर कैबिनेट से मंजूरी मिल चुकी है। वित्त मंत्री ने कहा कि आत्मनिर्भर भारत के तहत सरकार तकरीबन सभी सेक्टर्स को निजी क्षेत्र के लिए खोलने पर विचार कर रही है। उन्होंने आगे कहा कि कारोबार के लिए दिए जा रहे कर्ज की समीक्षा के लिए जल्दी ही लघु कर्ज का कारोबार करने वाली कंपनियों और गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों के साथ बैठक करेंगी। इस मुद्दे पर अंतिम फैसले को लेकर उन्होंने अभी कोई जवाब देने से इनकार किया। उन्होंने इतना जरूर कहा कि सही समय आने पर सरकार उचित कीमत पर हिस्सेदारी बेचेगी। 29 जुलाई को केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने बताया कि नई शिक्षा नीति 2020 को मंजूरी दे दी गई। श्री जावड़ेकर ने बताया कि साल 1986 के बाद आज 34 साल से शिक्षा नीति में कोई बड़ा बदलाव नहीं किया गया था। इस लिहाज से यह शिक्षा नीति काफ़ी महत्वपूर्ण है। शिक्षा नीति में बदलाव के साथ ही मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर अब शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया। इस शिक्षा नीति में स्कूली शिक्षा से लेकर उच्च शिक्षा तक तमाम महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो के पूर्व अध्यक्ष कस्तूरी रंगन की अध्यक्षता वाली समिति ने साल 2019 में मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को नई शिक्षा नीति संबंधी मसौदा सौंपा था। इस मसौदे पर लोगों की राय जानने के लिए इसे सार्वजनिक किया गया और तकरीबन दो लाख सुझाव भी प्राप्त हुए। नई शिक्षा नीति का मसौदा भारतीय जनता पार्टी के 2014 लोकसभा चुनाव के घोषणा पत्र में भी था और इस एजेंडे पर बीजेपी कायम रही। वर्तमान शिक्षा नीति 1986 में तत्कालीन प्रधानमंत्री श्री राजीव गांधी के काल में हुआ था, जिसे उन्नीस सौ बानवे में संशोधित किया गया। नई शिक्षा नीति के तहत शिक्षा पर सकल घरेलू उत्पाद का 6% खर्च किया जाएगा, जो अब तक चार दशमलव चार तीन प्रतिशत हुआ करता था। नई शिक्षा नीति 2020 को विस्तार से पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें। 30 जुलाई को अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने मिशन मार्स 2020 को फ्लोरिडा के केप कनेवरल में कैनेडी स्पेस सेंटर से लॉन्च किया। यह मिशन अमेरिकी समयानुसार सुबह सात बजकर पचास मिनट पर लॉन्च किया गया। नासा का यह मिशन उसके अनेक महत्वाकांक्षी मिशनों में से एक है। नासा इस मिशन में परसेवरेंस रोवर को मंगल की सतह पर भेजा है, जो मंगल के सतह पर पुराने जीवन की जानकारी इकट्ठा करेगा। यह मिशन मंगल ग्रह की चट्टान को पहली बार धरती पर लाकर किसी प्राचीन जीवन के प्रमाण की जांच के लिए उसका विश्लेषण करेगा। लंबे समय तक चलने वाली इस महत्वाकांक्षी परियोजना के अंतर्गत कार के आकार का एक रोवर बनाया गया है, जो कैमरा, माइक्रोफोन, ड्रिल और लेजर से युक्त है।
48 करोड़ किलोमीटर की यात्रा के बाद यह मिशन फरवरी 2021 में मंगल की सतह पर पहुंचेगा। हाल ही में श्रीलंका सरकार ने भारतीय रिजर्व बैंक के साथ 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर के मुद्रा विनिमय समझौते पर हस्ताक्षर किए। मुद्रा विनिमय का यह समझौता नवंबर 2022 तक मान्य होने की उम्मीद है। मुख्य तौर पर श्रीलंका द्वारा यह समझौता कोरोना महामारी के मद्देनजर उत्पन्न आर्थिक संकट के बाद अल्पकालिक अंतर्राष्ट्रीय तरलता संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के उद्देश्य से किया जा रहा है। यह समझौता श्रीलंका के साथ कार्य करने की भारत की प्रतिबद्धता का एक सशक्त उदाहरण है। मुद्रा विनिमय एक प्रकार का विदेशी विनिमय समझौता होता है जो दो पक्षों के बीच एक मुद्रा के बदले दूसरी मुद्रा प्राप्त करने के लिए एक निश्चित समय के लिए किया जाता है। इससे फायदा यह होता है कि विदेशी मुद्रा बाजार और विनिमय दर में स्थिरता व अन्य जोखिमों का खतरा नहीं होता है। 27 जुलाई को भारत और इंडोनेशिया ने रक्षा उद्योग और प्रौद्योगिकी साझा करने समेत कई क्षेत्रों में रणनीतिक सहयोग बढ़ाने का संकल्प व्यक्त किया। भारतीय प्रतिनिधि मंडल की ओर से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और इंडोनेशियाई प्रतिनिधि मंडल की ओर से रक्षा मंत्री जनरल प्रबोवो सुबियांतो थे। दोनों पड़ोसी देशों ने सुरक्षा साझेदारी को नई दिशा की ओर ले जाने के लिए प्रयासरत हैं। दोनों देशों के रक्षा मंत्रियों ने बातचीत के दौरान रक्षा और सैन्य संबंधों को विस्तार देने की समस्याओं पर चर्चा किया। हाल ही में भारत सरकार ने बांग्लादेश को 10 ब्रॉडगेज डीजल इंजन सौंपे हैं, जो बांग्लादेश को रेलवे शक्ति में वृद्धि के लिए कारगर साबित होगी। भारत पड़ोसी देश बांग्लादेश में सड़क, रेल, बंदरगाह विकास के लिए तमाम परियोजनाओं में मदद कर रहा है। केंद्रीय रेल मंत्री पीयूष गोयल, विदेश मंत्री एस जयशंकर और रेल राज्य मंत्री सुरेश अंगाडी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसे हरी झंडी दिखाई। पश्चिम बंगाल के नदिया जिले में पूर्वी रेलवे के गेडे स्टेशन से सभी इंजनों की रवानगी हुई और इन भारतीय रेल इंजनों को बांग्लादेश के दर्शना रेलवे स्टेशन पर रिसीव किया गया। 29 जुलाई 2020 को भारतीय सेना और भारतीयों का इंतजार खत्म हुआ। बुधवार को भारतीय सेना को दुनिया के सबसे शक्तिशाली लड़ाकू विमान राफेल की अभेद्य सुरक्षा मिल गई। सुखोई विमानों की निगहबानी में पांचों राफेल अंबाला एयरबेस पर सुरक्षित लैंड किए। लैंडिंग के बाद वाटर सैल्यूट के जरिए स्वागत किया गया। अगवानी के लिए वायुसेना प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria भी मौजूद रहे। इस मौके पर श्री भदौरिया पांचों पायलटों से हाथ मिलाकर उनका हाल चाल जाना।
राफेल पायलटों की टीम में दक्षिण कश्मीर के एयर कमांडर हिलाल अहमद, उत्तर प्रदेश के बलिया से कमांडर मनीष सिंह, राजस्थान के जालौर से विंग कमांडर अभिषेक त्रिपाठी शामिल थे। आपको बता दें कि फ्रांस से 7000 किलोमीटर की इस यात्रा में राफेल यूएई के अल दफरा बेस पर ठहराव और रिफ्यूलिंग के बाद 29 जुलाई को अपराह्न तीन बजे अंबाला एयरबेस पहुँच गया। आपको बताते चलें कि लड़ाकू विमान सुपरसोनिक गति से उड़ान भरते हैं, लेकिन उनमें ईंधन कम होता है और वे ज़्यादा दूरी तय नहीं कर पाते। राफेल 2000 किलोमीटर तक लगातार उड़ान भरने में सक्षम है। हाल ही में मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने डिजिटल शिक्षा 2020 पर भारत रिपोर्ट जारी किया। एचआरडी मिनिस्ट्री के डिजिटल शिक्षा प्रभाव ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के शिक्षा विभागों के परामर्श से तैयार की गई। मंत्रालय ने डिजिटल शिक्षा पर आधारित प्रज्ञता नाम से दिशा निर्देश जारी करने के साथ साथ Diksha Manch, Swayam Prabha TV channel, on air Shiksha Vani, e Pathshala और टीवी चैनलों के ज़रिए शिक्षकों, छात्रों और विद्वानों की सहायता के लिए कई परियोजनाओं को शुरू किया है। हाल ही में प्रधानमंत्री Narendra Modi Indian Council of Medical Research यानी आईसीएमआर के तीन नवीनतम हाई थ्रूपुट लैब को लॉन्च किया। भारत सरकार शुरुआती चरण में कोविड 19 का पता लगाने के लिए टेस्ट, ट्रैक और ट्रीट यानी थ्री टी रणनीति पर कार्य कर रही है। थ्री टी देश में प्रमुख रणनीति के रूप में कार्य करेगा और इस रणनीति को प्राप्त करने के लिए ही आईसीएमआर द्वारा नई उच्च थ्रूपुट प्रयोगशालाएँ शुरू की जा रही हैं। आपको बताते चलें कि जनवरी 2020 में कोविड 19 के परीक्षण के लिए देश भर में केवल एक लैब था। अब इसकी संख्या बढ़ाकर तकरीबन 1300 कर दिया गया, जिसमें प्राइवेट सेक्टर की हिस्सेदारी भी शामिल है। वहीं भारत एक दिन में 3.5 लाख के करीब परीक्षण करने की क्षमता को विकसित कर लिया है। वर्तमान समय में भारत विश्व में सर्वाधिक अच्छा कोरोना रिकवरी रेट वाला देश है। नई थ्री टी तकनीक आने से संक्रमण घटने के साथ रिकवरी रेट बढ़ने की भी उम्मीद जताई जा रही है। प्रत्येक वर्ष 29 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। इसकी शुरुआत साल 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग में आयोजित टाइगर समिट से हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस तेजी से कम हो रही बाघों की संख्या को संरक्षण देना और इसके बारे में आम जनता को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। भारत में हर चार वर्ष बाद बाघों की गणना की जाती है। साल 2018 के आंकड़ों के अनुसार भारत में बाघों की संख्या उनतीस सौ सड़सठ थी, जो 2014 में 2226 के मुकाबले तकरीबन 33 फीसदी अधिक है। भारत में सर्वाधिक बाघों की संख्या वाला प्रदेश मध्य प्रदेश है।
भारतीय लेखिका अवनी दोषी सहित तेरह लेखकों को 2022 के बुकर पुरस्कार के लिए सूची में शामिल किया गया। इस सूची में दो बार की विजेता हिलेरी मेंटल का भी नाम है। चयन मंडल द्वारा लेखकों की सूची तैयार करने के लिए अक्टूबर 2019 के बाद की प्रकाशित एक सौ बासठ उपन्यासों का आकलन किया गया है, जो ब्रिटेन और आयरलैंड में प्रकाशित किए गए। इस पुरस्कार के विजेता की घोषणा इस वर्ष नवंबर के माह में किया जाएगा। अवनी दोषी अमेरिका में जन्मी हैं और हाल ही में दुबई में रह रही हैं। भारत सरकार ने सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार के लिए नामांकन मांगा है। यह पुरस्कार उन लोगों को दिया जाएगा जिन लोगों ने आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य किया हो। इस पुरस्कार के लिए व्यक्ति और संस्थान दोनों ही पात्र होंगे। साथ ही कोई व्यक्ति या संस्थान अपने अलावा किसी दूसरे को भी नामांकित कर सकता है जिसने इस क्षेत्र में अच्छा कार्य किया हो। इस पुरस्कार का उद्देश्य आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में किए गए किसी व्यक्ति या संस्था के निस्वार्थ भाव के कार्य को सराहना और एक पहचान दिलाना है। ट्राइफेड ने उन्नत भारत अभियान को लागू करने के लिए आईआईटी दिल्ली के साथ एक समझौता किया है। ट्राइफेड को जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा संचालित किया जाता है। उन्नत भारत अभियान मानव संसाधन विकास मंत्रालय का एक प्रमुख कार्यक्रम है, जिसका उद्देश्य उच्च शिक्षा संस्थान का कम से कम पाँच गाँवों से जोड़ना है। इस कार्यक्रम के तहत अब तक चौबीस संस्थानों द्वारा 13,702 गाँवों को गोद लिया गया। भारतीय प्रधानमंत्री ने 27 जुलाई को नोएडा, मुंबई और कोलकाता में तीन नए कोविड परीक्षण केंद्रों का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन किया। इन तीनों केंद्रों को भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी आईसीएमआर के सहयोग से बनाया गया है। इन तीनों केंद्रों की खास बात यह है कि कोरोना महामारी के बाद इन केंद्रों पर हेपेटाइटिस बी और सी, तपेदिक, डेंगू के अलावा दूसरी जटिल बीमारियों की भी जांच की जा सकेगी। संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में एक रिपोर्ट के माध्यम से बताया कि नई दिल्ली में लॉकडाउन के दौरान नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का स्तर 70 फीसदी से अधिक कम हो गया। हालाँकि यूएन के इस रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया है कि यह गिरावट अस्थायी हो सकती है, यानी लॉकडाउन के समाप्ति के बाद सारी कंपनियों और कारखानों के शुरू होने के बाद वह अपने पहले स्तर पर पहुँच सकता है। वहीं अगर अन्य देशों में नाइट्रोजन डाइऑक्साइड के गिरावट की बात करें तो चीन में 40 फीसदी, बेल्जियम में 20 प्रतिशत और अमेरिका में 19 से 40 प्रतिशत गिरावट दर्ज की गई।
केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने विश्व बाघ दिवस की पूर्व संध्या पर देश में बाघों की अनुमानित संख्या पर अखिल भारतीय बाघ आकलन रिपोर्ट 2018 जारी किया। इस रिपोर्ट के अनुसार देश में बाघों की संख्या उनतीस बताया गया है। भारतीय जलवायु कार्यकर्ता अर्चना सोरेंग को यूएन महासचिव ने अपने नए सलाहकार समूह के लिए नामित किया है। अर्चना विश्व के उन छह अन्य युवा जलवायु नेताओं के साथ शामिल होंगी जिन्हें यूएन महासचिव ने जलवायु परिवर्तन पर युवा सलाहकार समूह में नामित किया है। महासचिव के युवा सलाहकार समूह के सदस्य सभी क्षेत्र के साथ ही छोटे द्वीपीय देशों से युवा लोगों की विविध आवाजों का प्रतिनिधित्व करेंगे। वे जलवायु परिवर्तन पर अपना दृष्टिकोण और इसके समाधान पर कार्य करेंगे। आईआईटी खड़गपुर के शोधकर्ताओं ने कोविड 19 का परीक्षण कर एक घंटे से कम में परिणाम देने वाली कम लागत की पोर्टेबल डिवाइस विकसित की है। इस तकनीक में आरटीपीसीआर परीक्षण की तरह ही सटीक परीक्षण करने की क्षमता है, जिसे परीक्षण के लिए सबसे अच्छा पैमाना माना जाता है। यह डिवाइस नमूने का विश्लेषण करने के लिए एक डिस्पोजेबल पेपर पट्टी का उपयोग करती है और इसका परिणाम एक मोबाइल एप्लीकेशन में उपलब्ध हो जाता है। सरकार ने चीन के उनसठ एप्लीकेशन को हाल ही में प्रतिबंधित किया था। इसके बाद भारत सरकार द्वारा चीन के सैंतालीस एप्लीकेशन को फिर से प्रतिबंधित कर दिया गया। यह एप्लीकेशन पहले से प्रतिबंधित उन उनसठ ऐप के क्लोन्स बताए जा रहे हैं। इसके अलावा भारत सरकार पबजी सहित 275 चीनी एप्लीकेशन को प्रतिबंधित करने की तैयारी में है। आपको बता दें कि पाकिस्तान पबजी को प्रतिबंधित करने वाला पहला देश है। हाल ही में न्यूजीलैंड ने हांगकांग के साथ प्रत्यर्पण संधि को निलंबित कर दिया। यह फैसला चीन द्वारा हांगकांग में नया सुरक्षा कानून लगाए जाने के बाद न्यूजीलैंड द्वारा लिया गया है। हांगकांग के साथ हाल में प्रत्यर्पण संधि निलंबित करने वाले देशों में अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और ब्रिटेन जैसे देश शामिल हैं। चीन न्यूजीलैंड का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है और वह हमेशा प्रत्यक्ष राजनीतिक टकराव से बचता रहा है। चीन हर वर्ष अरबों डॉलर का कृषि सामान, जिसमें दूध पाउडर प्रमुख है, न्यूजीलैंड से खरीदता है। मानव तस्करी के विरुद्ध जागरूकता और पीड़ित व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा के लिए 30 जुलाई को मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष United Nation Office on Drugs and Crime यानी यूएनओडीसी द्वारा मानव तस्करी के विरुद्ध विश्व दिवस की theme committed to the cause working on the front line to end human trafficking रखा गया। मानव तस्करी में तकरीबन 33 प्रतिशत बच्चे प्रभावित होते हैं।
दो बार की ऑस्कर पुरस्कार विजेता हॉलीवुड अभिनेत्री ओलिविया डी हैविलैंड का 104 साल की उम्र में 26 जुलाई को फ्रांस की राजधानी में निधन हो गया। इनको film to each his own के लिए साल 1946 में और फिल्म द हेरीज के लिए साल उन्नीस सौ उनचास में दो बार ऑस्कर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। सरकार ने फेस शील्ड और कुछ तरह के सर्जिकल मास्क के साथ मेडिकल चश्मे के निर्यात के मानदंडों में कंपनियों को ढील दी है, जो मुख्य रूप से विश्व भर में कोविड 19 बीमारी के फैलने से मांग में है। सरकार प्रति महीने 50 लाख इकाइयों के निर्यात कोटा के साथ व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण यानी पीपीई किट के शिपमेंट की अनुमति दे दी है। इस निर्यात संबंधी फैसले से मेक इन इंडिया को बढ़ावा मिलेगा और साथ ही औद्योगिक विकास भी होगा। एशियाई विकास बैंक यानी एडीबी ने अपने एशिया प्रशांत आपदा मोचन कोष से भारत को 30 लाख अमेरिकी डॉलर के अनुदान की मंजूरी दे दी है। इससे देश में कोरोना महामारी से निपटने के तात्कालिक उपायों में मदद मिलेगी। इसी वर्ष 28 अप्रैल को एडीबी ने भारत को कोरोना महामारी का मुकाबला करने के लिए 15 अरब अमेरिकी डॉलर की मदद करने की घोषणा किया था। फिलहाल 8 पीएम न्यूज बुलेटिन के साप्ताहिक करंट अफेयर्स में बस इतना ही। आज के बुलेटिन को पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें। हमारा वीडियो कैसा लगा हमको ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को बेहतर दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।